जय हिंद दोस्तों, नेक्स्ट टाइम आपका स्वागत है। जैसे कि थंबनेल के आधार पर आज के इस टॉपिक के अंतर्गत पे बात करेंगे हम उत्तराखंड का जो मुख्यमंत्री अभी हाल ही में चेंज कर दिया गया है तथा जो उसके मंत्रिमंडल है उसमें भी फेरबदल कर दिया गया है। और आज के इस टॉपिक के अंतर्गत पर हम कम्प्लीटली रूप से 2017 के अंतर्गत पे जो कार्यकाल चला 2022 तक पाँच साल तक इनका कार्यकाल चलना था, लेकिन चार साल में ही इनका कार्यकाल क्या हो गया, जो मुख्यमंत्री जी हैं उनके कार्यकाल कार्यकाल समाप्त हो चुका है, ठीक है। और नए मुख्यमंत्री कौन चुने गए, तीरथ सिंह रावत जी चुने गए, जो दसवें नंबर के मुख्यमंत्री, ठीक है। इससे पहले कि हम पूरे मंत्रिमंडल को जाने तथा उनके अंतर्गत पर जो भी है कैबिनेट मंत्री तथा राज्य मंत्री हैं उनको जानने से पहले थोड़ा सा मुख्यमंत्री जी, चीफ मिनिस्टर जिसे कहा जाता है, उनके बारे में जान लेते हैं, ठीक है। भारतीय जो संविधान है उसके अनुच्छेद की बात करें तो अनुच्छेद एक के अनुसार कहा गया है कि जो मुख्यमंत्री है उसकी नियुक्ति कौन करेगा, राज्यपाल के द्वारा किया जाएगा, ठीक है। इतना आप समझ गए होंगे। उसके बाद आगे बात करें तो मुख्यमंत्री किस सदन से चुना जाता है, तो मुख्यमंत्री निचले सदन से चुना जाता है। निचले सदन को क्या कहा जाता है, विधानसभा कहा जाता है, और उच्च सदन को क्या कहा जाता है, विधान परिषद राज्य के अंतर्गत पे कहा जाता है, ठीक है। लेकिन जो अदर कंडीशन है उस कंडीशन के आधार पर क्या कहा जाता है कि देखा गया है कि जो उच्च सदन है, ठीक है, जिसे विधान परिषद कहा जाता है, वहाँ से भी क्या किया गया है, मुख्यमंत्री को चुना गया है। लेकिन खासतौर पर सबसे पहले क्या किया गया है, निचले सदन से ही, जिसे विधानसभा कहते हैं, वहाँ पर से ही क्या किया जाता है, मुख्यमंत्री को चुना जाता है, ठीक। अगर इसी के आधार की बात करें तो मुख्यमंत्री किस अनुच्छेद के अनुसार चुना जाता है, एक सौ चौंसठ वे अनुच्छेद के अनुसार पर केवल यह कहा गया है कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करेगा, राज्यपाल करेगा, ठीक है। अगर जो मुख्यमंत्री है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति तो राज्यपाल करता है, लेकिन जो अन्य मंत्री है उनकी नियुक्ति कौन करता है, अगर अदर मंत्रियों के चुनने की बात करें तो अदर मंत्रियों को मुख्यमंत्री की सलाह के द्वारा राज्यपाल चुनता है, ठीक है। राज्यपाल को मुख्यमंत्री चुनता है तथा जो अन्य मंत्रिपरिषद होते हैं उनको कौन चुनता है, राज्यपाल क्या करता है, मंत्रिपरिषद जो जो मुख्यमंत्री है उससे सलाह लेकर अन्य मंत्रिमंडल को चुनता है, ठीक। इतना आप समझ गए होंगे। अगर इसी के आधार की बात करें तो उत्तराखंड के अंतर्गत पे मंत्रिमंडल के अंतर्गत पे टोटल कितने चुने जा सकते हैं, अधिकतर ग्यारह ग्यारह सदस्य चुने जा सकते हैं, जिसके अंतर्गत पे क्या होता है, कैबिनेट मंत्री तथा राज्य मंत्री होते हैं। टोटल कितने चुने जा सकते हैं, अधिकतम ग्यारह चुने जा सकते हैं और न्यूनतम कितने भी चुने जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन जब अभी पुराने जो मुख्यमंत्री थे त्रिवेंद्र सिंह रावत जी, उनके कार्यकाल के अंतर्गत पे कितने थे, मंत्रिमंडल के अंतर्गत पे केवल नौ सदस्य थे टोटल, जिसके अंतर्गत पे कैबिनेट मंत्री तथा राज्य मंत्री थे, ठीक। उसके अंतर्गत पर राज्य मंत्री दो थे। आगे हम उनको उनके जो कम्प्लीटली कार्यकाल है उसको जानेंगे, ठीक है। इतना तो हम जान गए होंगे कि जो उत्तराखंड राज्य है वहाँ पर जो मंत्रिमंडल है अधिकतम सदस्य कितने चुने जा सकते हैं, ग्यारह सदस्य चुने जा सकते हैं, लेकिन कम कितने से कम कितने भी चुने जा सकते हैं। लेकिन जो त्रिवेंद्र सिंह रावत जी थे उनके कार्यकाल के दौरान केवल नौ सदस्य ही चुने गए थे, दस सदस्य थे, एक सदस्य की मृत्यु हो गई थी। अभी उनको हम आगे टॉपिक के अंतर्गत में डिस्कस करेंगे। इससे पहले कि डिस्कस करें मैं बता ही देता हूँ कि जो क्या थे वित्त मंत्री भी थे प्रकाश पंत जी थे, जो पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करने वाले थे, उनकी मृत्यु हो गई थी, ठीक है। और उसके बाद में उनके कार्यकाल में कितने सदस्य रह चुके थे, नौ सदस्य रह चुके थे। लेकिन जब नए मंत्रिमंडल का भी गठन किया गया जिसमें नए मुख्यमंत्री 2021 में चुना गया, तो उसके अंतर्गत में क्या किया कि मंत्रिमंडल का भी विस्तार किया गया और टोटल ग्यारह मंत्रिमंडल के सदस्य चुने गए, ठीक है। आज के इस टॉपिक के अंतर्गत में हमने कंप्लीटली रूप से जाना। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले बात करें तो जो बीजेपी के अंतर्गत जो बीजेपी के नए प्रदेश अध्यक्ष चुने गए हैं मदन कौशिक जी, वो कौन से नंबर के चुने गए हैं, नौवें नंबर के चुने गए, ठीक है। एग्जाम परस्पेक्टिव से एक की पॉइंट उत्तराखंड के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, इसको आप नोट डाउन कीजिए। आगे बढ़ते हैं कि जो तीरथ सिंह रावत जी हैं उत्तराखंड के क्या है दसवें मुख्यमंत्री बन के जो 2021 में, ठीक है, 2001 साल के लिए इनका कार्यकाल रहेगा क्योंकि 2022 में क्या होना है, नया इलेक्शन होना है। इलेक्शन जो मुख्यमंत्री है राज्य में इनका इलेक्शन कितने साल के अंतर्गत हो जाता है, पाँच साल के अंतर्गत पे ही इलेक्शन हो जाता है, ठीक है। इतना समझ गए होंगे। अगर मुख्यमंत्री के वेतन संबंधी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है, मुख्यमंत्री का जो वेतन और भत्ते संबंधी जो निर्धारण होता है वो किसके द्वारा किया जाता है, राज्य विधानमंडल के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा किया जाता है, राज्य विधानमंडल के द्वारा किया जाता है। अगर मुख्यमंत्री के पावर की बात कर लेते हैं, ठीक है, थोड़ा सा ये जानना भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो मुख्यमंत्री के कार्य तथा शक्तियाँ उनको थोड़ा सा हल्का जान लेते हैं। और जो मंत्रिमंडल इनका जो पावर होता है, एक क्या होता है मंत्री मंत्री परिषद के संबंध में होता है, और दूसरा होता है राज्यपाल के संबंध में, और तीसरा होता है जो राज्य विधानमंडल है उनके संबंध में होता है, और अन्य इसके पास क्या है अनेक पावर है जो राज्य के अंतर्गत पे है मेंटेनेंस करने के लिए, वो पावर क्या कर दी गई है, मुख्यमंत्री को दी गई है, ठीक है। इतना इसके अंतर्गत पे की पॉइंट हो गया। और वो इसके अंतर्गत मुख्यमंत्री वही होता है कि शपथ कार्यकाल तथा वेतन संबंधी जो प्रावधान होता है, वेतन संबंधी जैसे हमने बता दिया आपको कि जो कार्यकाल होता है मुख्यमंत्री का तो कितना होता है, पाँच साल का होता है, उसके अंतर्गत भी उसको क्या किया जाता है, हटा दिया जाता है, ठीक है। एक बात ये होता है कि अगर मुख्यमंत्री का कंप्लीटली रूप से जो कार्यकाल होता है पाँच साल के पहले उसको पद से हटा दिया जाता है या उसकी मृत्यु हो जाती है, तो उसके बाद में क्या होता है कि जो वहाँ पर इलेक्शन या तो इलेक्शन कराया जाएगा या मुख्यमंत्री का चुनाव जो मुख्यमंत्री को इलेक्ट किसके द्वारा किया जाएगा, राज्यपाल को, राज्यपाल के द्वारा किया जाएगा। जब मुख्यमंत्री वह चुन कर आएगा तो उसको क्या करना होता है, बाद में बहुमत सिद्ध करना होता है। अगर नहीं होगा तो फिर उसके बाद में क्या होगा, इलेक्शन प्रक्रिया होगी, ठीक है। इतना ही इसके अंतर्गत में मुख्यमंत्री के बारे में जान लिया। लेकिन जो भूतपूर्व मुख्यमंत्री थे त्रिवेंद्र सिंह रावत जी, 2017 से लेकर 2020 तक इनका कार्यकाल रहा, ठीक है। तो इसके अंतर्गत पे क्या हुआ कि इनके पास में इतने कार्यकाल थे, ठीक है। एग्जाम के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है हाल जो अभी नए एग्जाम आएंगे उसके लिए, आगे जो एग्जाम होंगे तो उसमें इसको पूछने को नहीं दिखाई देगा, ठीक है। इसको आप ये कीजिए, आराम से पॉज करके इसको नोट डाउन कर लीजिएगा और इनके कार्यकाल संबंधी जो है ये वर्णन कर लीजिएगा। इतने सारे कार्यकाल इनके पास दिए गए, गृह गोपन, कार्मिक सतर्कता, विधि एवं न्याय, सचिवालय प्रशासन, सामान्य प्रशासन, सुराज, भ्रष्टाचार उन्मूलन, जनसेवा, लोक शिकायत, राज्य संपत्ति, लोक निर्माण, ठीक है। एटीसी जो भी है ये देखिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं हो जाता है, या ऐसे क्या बताए एग्जामिनर ऐसे भी क्वेश्चन घुमा सकता है कि था कि घुमा के दे सकता है कि त्रिवेंद्र सिंह रावत जी थे, इनमें जब वो अपने कार्यकाल के दौरान उन ये अपने किस और मुख्यमंत्री के अतिरिक्त किस पद पर थे, ठीक है, कि क्या दायित्व तो इनके पास था, तो आप इसके अंतर्गत पैसे देख सकते हैं, ठीक, ऐसे बन सकता है, वैसे कम चांस रहता है ऐसे बनने का, इतना समझ गए होंगे। और आगे बढ़ते हैं कि जो 2020 से लेकर 21 तक कैबिनेट किया गया। इससे पहले कि हम थोड़ा सा पुराना जाने, नया डाटा मैं बता देता हूँ कि जो कैबिनेट मंत्री, ठीक है, नए जो अभी चुने गए हैं इनके अंतर्गत पे चार नए चेहरे हैं, उनको भी हम जानने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चार नए चेहरे कौन कौन से हैं? सबसे पहले की बात करें तो एक है वंशीधर भगत जी, और दूसरे हैं बिशन सिंह चुफाल जी, और तीसरे हो गए गणेश जोशी, और चौथे नंबर कौन से हो गए स्वामी यतीश्वरानंद जी के, ठीक है। चार जो चेहरे हैं अभी नए मंत्रिमंडल के दौरान नए हैं, और पुराने के अंतर्गत पे क्या है, पुराने तो जैसे कि कैबिनेट के अंतर्गत पे कितने सदस्य यहाँ पे देखिए आठ सदस्य यहाँ पर हो गया, ठीक है। कैबिनेट के अंतर्गत पे कितने सदस्य हैं, आठ सदस्य। और यहाँ पे जो राज्य मंत्री हैं इसके अंतर्गत पे की तीन, ठीक है, दो पहले से थे, एक अभी नए चुने गए हैं। अब इनके नाम भी जान लेते हैं, ठीक है। कैबिनेट मंत्री की बात करें तो कौन कौन से हैं यहाँ पे, सतपाल महाराज हो गए, बंशीधर भगत हो गए जो अभी नए चुने गए हैं, और डॉक्टर हरक सिंह रावत जी जो पुराने हैं, जो बिशन सिंह चुफाल जी नए चुने गए, और यशपाल आर्या जी हैं जो पुराने ही हैं, और अरविंद पांडे जी भी पुराने, ठीक है, और सुबोध उनियाल जी भी पुराने हैं, और जो ये गणेश जोशी हैं क्या है नए चुने गए, ठीक है। अभी अगर राज्य मंत्री की बात करें तो धन सिंह रावत जी पुराने हैं, और उसके बाद में रेखा आर्या भी पुरानी है, और उसके बाद में जो ये स्वामी यतीश्वरानंद जी हैं ये अभी चुने गए, ठीक है। ये जो स्वामी यतीश्वरानंद जी हैं राज्य मंत्री के अंतर्गत पर नए चुने गए हैं, ठीक, इतना तो आप जान गए होंगे। अब टोटल कितने हो गए, ग्यारह हो गए। और जो पुराने थे, पुरानों के कुछ दायित्व भी इसके अंतर्गत पे इंक्लूड किया गया, ठीक है। नए दायित्व के अंतर्गत पे जैसे हम कह सकते हैं कि त्रिवेंद्र सिंह रावत जी जो मुख्यमंत्री थे उनके पास ये कार्यकाल है, और इन्हीं कार्यकालों के अंतर्गत पे ही जो नए मुख्यमंत्री हैं उनका कार्यकाल भी रहेगा, ठीक है। जो नए सदस्य चुने गए हैं चार सदस्य, इसी के अंतर्गत पे क्या करेंगे वो जो और या जिनको रिमूव किया गया है अपने कार्यकाल से, तो उनमें से कुछ दायित्व इन चारों को बांट दिया जाएगा, ठीक है। इतना आप समझ गए होंगे। आगे बढ़ते हैं, जो पुराने हैं सतपाल महाराज जी हैं, इनके पास में क्या क्या कार्यकाल है। सतपाल महाराज जी के पास है सिंचाई, बाढ़ नियंत्रण, लघु सिंचाई, वर्षा जल संग्रहण हो गया, और जलागम प्रबंध हो गया, भारत नेपाल उत्तराखंड नदी परियोजना संबंधी जो भी प्रोसेस है, पर्यटन संबंधी है, और तीर्थाटन हो गया, एवं धार्मिक मेले संस्कृति, ठीक है। ये किसको दिया गया है, सतपाल महाराज जी को दिया गया। जो प्रकाश पंत जी थे इनकी क्या हो गई है, निधन हो चुकी है। इनके पास क्या क्या कार्यकाल था, संसदीय कार्य था, विधायिका थी और भाषा थी, और वित्त फाइनेंस से संबंधित जो प्रोसेस था किसके पास था, प्रकाश पंत जी के पास था, ठीक है।
फिर उसके बाद में आबकारी हो गया, पेयजल एवं स्वच्छता होगी और गन्ना विकास एवं चीनी उद्योग, ठीक है। ये कार्यकाल किसके पास था? प्रकाश पंत जी का। अब इनकी क्या हो चुकी है? मृत्यु हो चुकी है। उस समय क्या था, त्रिवेंद्र सिंह रावत जी के समय में दस सदस्यों का कार्यकाल था, लेकिन एक मृत्यु होने के बाद में क्या हुआ, नौ कार्यकाल, लेकिन अभी क्या हो गया, ग्यारह हो गया है और बढ़ा दिए गए और कुछ रिमूव करके उनकी जगह नए डाल दिए गए, ठीक है। उसके बाद होता है डॉक्टर हरक सिंह रावत जी। डॉक्टर हरक सिंह रावत जी हैं, उनके पास क्या है, वन एवं वन्य जीव मंत्रालय एवं ठोस अपशिष्ट निवारण, ठीक है। और उसके बाद श्रम का है, सेवा योजन प्रशिक्षण हो गया, आयुष हो गया और आयुष शिक्षा राज्य संबंधी क्या है, डॉक्टर हरक सिंह रावत जी के पास में इतने दायित्व दिए गए दिए गए, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं मदन सिंह कौशिक। मदन सिंह कौशिक जी के पास है शहरी विकास, आवास, राज, राजीव गांधी शहरी आवास और पुनर्गठन और निर्वाचन किसके पास है, मदन कौशिक जी के पास में, ठीक है। इतना समझ गए होंगे। आगे है उसके बाद में यशपाल आर्या जी। यशपाल आर्या जी के पास है परिवहन हो गया, परिवहन संबंधी जो भी है, समाज कल्याण हो गया, अल्पसंख्यक कल्याण हो गया और उसके बाद में है छात्रवृत्ति संबंधी जो छात्र कल्याण होता है, ठीक है, अल्पसंख्यक कल्याण हो गया, उसके बाद है छात्र कल्याण, ठीक है। ग्रामीण तालाब विकास हो गया, सीमांत क्षेत्र विकास, परिक्षेत्र विकास एवं प्रबंधन और पिछड़ा क्षेत्र विकास के लिए जो दायित्व दिया गया किसको दिया गया, उत्तराखंड के अंतर्गत पे यशपाल आर्य जी को दिया गया, ठीक है। अरविंद पांडे जी हैं जो है विद्यालय शिक्षा संबंधी और प्रौढ़ शिक्षा, संस्कृत शिक्षा और खेल, युवा कल्याण तथा पंचायत राज संबंधी जो भी प्रोसेस के लिए जो भी दायित्व दिया गया है उसके मंत्री कौन है, अरविंद पांडे जी है, ठीक है। बाद है सुबोध उनियाल है, कृषि एवं कृषि विपणन हो गया, कृषि प्रसंस्करण हो गया, कृषि शिक्षा होगी, उद्यान एवं फलोद्योग और रेशम विकास के लिए किसका दिया गया है, सुबोध उनियाल जी को इनका दायित्व दिया गया है, ठीक है। इतना समझ गए होंगे। और उसके बाद में क्या राज्य मंत्री की बात करें तो जो पुराने दो राज्य मंत्री हैं और थे, ठीक है, थे की बात तो नहीं कह सकते, दो राज्य मंत्री 2020 के अंतर्गत पे थे, लेकिन नए क्या हो गए, इक्कीसवें नए इक्कीस के अंतर्गत पे नए एक और चुने गए। सबसे पहले हम दोनों के कार्यकाल की बात कर लेते हैं, ठीक। श्रीमती रेखा आर्या जी की बात करें तो महिला कल्याण एवं बाल विकास का दायित्व इनको दिया गया। उसके बाद दिया गया पशुपालन, भेड़ व बकरी पालन, उसके बाद चारा एवं चारा चारागाह विकास, ठीक है। उसके बाद की बात करें तो मत्स्य विकास, इसको इसका दायित्व, ये सारा दायित्व किसको दिया गया है, श्रीमती रेखा आर्या जी को दी गई है, ठीक है। और उसके बाद में चौथे नंबर की बात, सॉरी, उसके बाद की बात करें तो दूसरे नंबर की जो बात कर रहे हैं डॉक्टर धन सिंह रावत जी, ठीक है, इनको दायित्व दिया गया है सहकारिता, उच्च शिक्षा एवं दुग्ध विकास और प्रोटोकॉल संबंधी जो भी दायित्व है किसको दिया गया है, डॉक्टर धन सिंह रावत जी को दिया गया। लेकिन नए किसको चुना गया है जो राज्य मंत्री है, जैसे कि हमने पहले कहा डॉक्टर स्वामी यतीश्वरानंद। देखिए आप इसको पॉज करके भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। स्वामी यतीश्वरानंद जी को नया राज्य मंत्री चुना गया। इसके अंतर्गत जैसे हमने कहा कि वंशीधर भगत जी हो गए और उसके बाद बिशन सिंह चुफाल जी हो गए और गणेश जोशी जी हो गए और स्वामी यतीश्वरानंद जी, चारों को ही चुना गया है। अब जो रिक्त है या जो दायित्व इसके अंतर्गत मुख्यमंत्री है, मुख्यमंत्री जी के द्वारा ही क्या किया जाएगा, आगे इन दायित्वों को दिया जाएगा, ठीक है। एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस टॉपिक के अंतर्गत में हमने क्या जाना कि मुख्यमंत्री को किस अनुच्छेद के अनुसार चुना जाता है, मुख्यमंत्री को कैसे चुना जाता है और उसको किस सदन के द्वारा चुना जाता है। और 2020, 2017 से लेकर 2000 अभी 21 तक, ठीक है, जो पुराने कार्यकाल थे किस किस को क्या दायित्व दिया गया था और किस दायित्व में हेरफेर की गई है और जो नए हैं, नए किस किस को चुना गया, आज के इस टॉपिक के अंतर्गत पर हमने कम्प्लीटली रूप से जाना है, ठीक है। जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है वही टॉपिकों को आज के इस वीडियो के अंतर्गत पर हमने डिस्कस किया है, ठीक है। चलिए दोस्तों, आज के टॉपिक हम यहीं पर समाप्त करते हैं। यदि आज का टॉपिक आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे इस चैनल नेक्स्ट टाइम को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।